सेवा में श्रीमान दर्शक महोदय, सविनय निवेदन यह है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाने की कृपा करें। अति महान कृपा होगी। धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, examophobia YouTube Channel में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग आपके लिए बिहार का करंट अफेयर जो मार्च महीने का है 2020 का, वो लेकर हाजिर हैं, जिसके अंतर्गत उनतालीस एमसीक्यू होंगे बिहार करंट के। तो चलिए चल के देखते हैं क्वेश्चन नंबर पहला। क्वेश्चन नंबर पहला है, बिहार के विकास में अप्रवासी बिहारियों को जोड़ने के लिए किस शहर में अप्रवासी बिहारी सम्मेलन का आयोजन किया गया था? जो मार्च का महीना था उसमें जो अप्रवासी बिहारी बिहारी थे उनको जोड़ने के लिए अप्रवासी बिहारी सम्मेलन का आयोजन किया गया। वह किस ज़िले में, किस शहर में किया गया, ये बताना है आपको। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होने वाला है, पहले का ये बताना है आपको। बताइए क्या है करेक्ट आंसर। डी सही है, पटना में ये आयोजन किया गया था। आगे बढ़े, देखते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरा। बिहार सरकार अब हर महीने के पहले दिन, पहले किस दिन को जल जीवन हरियाली दिवस के रूप में मनाने की शुरुआत कर रही है? जो बिहार की सरकार है, ये नीतीश कुमार सरकार, वो हर महीने के पहले किस दिन को जल जीवन हरियाली दिवस के रूप में मनाने की शुरुआत कर रही है? तो इसका सही आंसर देना है आपको। इसका सही आंसर क्या होगा? ए सही आंसर है, मंगलवार को। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीसरा। क्वेश्चन नंबर तीसरा है, देश की पहली ट्रेन कौन सी है जिसका 7 मार्च 2020 को जन्म दिवस मनाया गया? किसका जन्म दिवस कौन सी ट्रेन का मनाया गया? बहुत ही स्पेशल ट्रेन है जो दिल्ली से बिहार के लिए चलती है। तो इसका नाम क्या है? इसका करेक्ट नाम है बी विक्रमशिला सुपरफास्ट एक्सप्रेस। यह ट्रेन जाती तो ये सारी की सारी चारों ऑप्शन की ट्रेनें जाती हैं बिहार, लेकिन जो जिसका जन्मदिन था 7 मार्च 2020 को, उस ट्रेन का नाम है विक्रमशिला सुपरफास्ट एक्सप्रेस। आगे बढ़ें, देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौथा। देश की 16 महिलाओं को 8 मार्च 2020 को नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इनमें से कौन दो बिहार की हैं? ये आपको बताना है। बिहार की दो महिलाएं हैं जिनको नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, तो कौन सी हैं दो, ये बताना है। चार ऑप्शन दिए हैं आपके सामने, तो इसका सही आंसर क्या होगा? ए भावना कंठ एवं बीना देवी को नारी शक्ति पुरस्कार प्रदान किया गया है।
चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँचवा। बिहार सरकार ने बिहार की 6105 ग्राम पंचायतों में मुफ्त इंटरनेट सेवा देने का लक्ष्य किस वर्ष तक रखा है? जो बिहार की सरकार है वो सरकार 6105 ग्राम पंचायतों को मुफ्त इंटरनेट सेवा देने का लक्ष्य रखा है। वो लक्ष्य किस वर्ष तक पूरा होने की उम्मीद है? तो उस साल का, उस साल को बताना है कि किस साल तक ये लक्ष्य रखा गया है। तो पाँचवें का क्या होगा करेक्ट आंसर? बी, 2021 तक। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर छठा। गुलमर्ग में आयोजित पहले खेलो इंडिया विंटर गेम्स 2020 में बिहार की आइस स्टॉक पुरुष वर्ग कौन सा मेडल जीता है? पुरुष वर्ग ने कौन सा मेडल जीता है बताना है आपको। इसमें चार ही ऑप्शन बन सकते हैं क्योंकि मेडल तो तीन ही प्रकार के होते हैं, चौथा ऑप्शन इनमें से कोई नहीं लिखना पड़ा, ठीक है, इसमें इसलिए पांचवा ऑप्शन है नहीं। तो आपको बताना है इनमें से चारों में से कौन सा सही है। तो पुरुष वर्ग ने कौन सा मेडल जीता है, ठीक है, इसमें करेक्ट आंसर है छठे का ए, कांस्य मेडल जीता है। आगे बढ़े, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सातवां। किस बिहारी लड़की को 8 मार्च 2020 को मुंबई में icon women of the year का पुरस्कार मिला है? किस बिहारी लड़की को icon women of the year का अवार्ड मिला है? तो सातवें का सही आंसर क्या होगा? सातवें का सही आंसर होगा बी, आयशा सुप्रिया एमन को ये पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठवां। जलवायु परिवर्तन को देखते हुए बिहार में उन्नत खेती के लिए आठ जिलों के कितने गांवों को क्लाइमेट स्मार्ट विलेज के रूप में सरकार विकसित करेगी? बताइए सही आंसर बताइए इसका सही आंसर क्या होगा आठवें का? इसमें जो है ये वर्ष काट दीजिएगा, ये वर्ष, इसमें जो आंसर है सी सही है, सौ जो है गांवों को विकसित किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नौवां देखते हैं। बिहार के राज्यपाल फागू चौहान के प्रधान सचिव किसे नियुक्त किया गया है? जो राज्यपाल हैं फागू चौहान, उनके प्रधान सचिव कौन नियुक्त किए गए हैं? बताइए। नौवें का क्या होगा करेक्ट आंसर? सही आंसर बताइए। नौवें का सही आंसर होगा बी, ब्रजेश मल्होत्रा को बिहार के राज्यपाल फागू चौहान का प्रधान सचिव नियुक्त किया गया है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। पेपरलेस विधायी कार्य करने में बिहार विधान परिषद देश का कौन सा सदन बन गया है जो पेपरलेस विधायी कार्य कर रहा है? तो दसवें का सही आंसर क्या है? पहला जो है देश का पहला विधान परिषद बन गया है।
अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 11, कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप के कारण बिहार सरकार ने हर जिले में कम से कम कितने बेड का क्वारंटाइन सेंटर बनाने की घोषणा की है? कितने बेड का क्वारंटाइन सेंटर बनाने की घोषणा की है? तो 11 का सही आंसर क्या है? ए सही है, जो है 100 बेड का जो है क्वारंटाइन सेंटर बनाने की घोषणा की है। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 12, बिहार अपना स्थापना दिवस कब मनाता है, जो 2020 में कोरोना वायरस के कारण स्थगित कर दिया गया? बिहार अप, अपना स्थापना दिवस बड़े धूमधाम से मनाता है हर साल, लेकिन इस साल 2020 में कोरोना वायरस के कारण इसको स्थगित करना पड़ गया। तो इसका सही सही जवाब क्या है? 22 मार्च को। नेक्स्ट देखते हैं 13 नंबर क्वेश्चन, तेईसवें राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन में सहरसा की किस जिलाधिकारी को लोक सेवाओं में उत्कृष्ट योगदान के लिए रजत पदक से सम्मानित किया गया है? ई गवर्नेंस सम्मेलन में सहरसा के किस जिलाधिकारी को लोक सेवाओं में उत्कृष्ट योगदान के लिए रजत पदक से सम्मानित किया गया है? चार ऑप्शन है, Nirmala Meena, B Ayesha Supriya Eman, C option Riya Chakraborty, D option Shailaja Sharma. तो थर्टीन का करेक्ट आंसर क्या होगा? डी शैलजा शर्मा को ये पुरस्कार प्राप्त हुआ है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, किस राज्य ने अपने थर्टीन जिलों में जैविक गलियारा विकसित करने की घोषणा की है? किस राज्य ने किया है अपने तेरह जिलों में जैविक गलियारा विकसित करने की घोषणा की है? इसका सही आंसर है ए बिहार ने इसकी घोषणा की है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह, बिहार में राज्य सरकार ने कोरोना वायरस की रोकथाम और उपचार के लिए किस अस्पताल को केंद्रीय इकाई घोषित किया है? पंद्रह का सही ऑप्शन क्या है? पंद्रह का सही आंसर होगा D N M C H Patna को केंद्रीय इकाई घोषित किया है। नेक्स्ट देखते हैं question number sixteen. Question number sixteen है, बिहार में विधायक और विधान परिषदों को मुख्यमंत्री क्षेत्र विकास योजना के तहत मिलने वाली निधि से कोरोना वायरस संक्रमण से जूझने को चल रहे अभियान के लिए न्यूनतम कितने रुपए लिए जाएंगे? कितने रुपए लिए जाएंगे? सिक्सटीन का सही आंसर होगा ए पचास लाख रुपए लिए जाएंगे।
जो मुख्यमंत्री क्षेत्र विकास योजना के तहत उस निधि से विधायक और विधान परिषदों को मिलता, मिलती है रकम, तो उनमें से 50 लाख रुपए जो है सरकार उनसे ले लेगी जो कोरोना वायरस संक्रमण से जूझ रहे हैं, ठीक है, उनके इलाज में उस पैसे को खर्च किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 17, बिहार में कौन सा जिला मार्च 2020 में क्लासिक स्वाइन फीवर के प्रकोप का केंद्र था? क्लासिक स्वाइन फीवर के प्रकोप का केंद्र था मार्च 2020 में। कौन से जिले, जिला था ऐसा जो इस फीवर के प्रकोप में था? तो 17 का सही आंसर होगा, 17 का सही आंसर है सी, भागलपुर। अगला क्वेश्चन देखते हैं 18 नंबर, बिहार के कौन से जिले मार्च 2020 में बर्ड फ्लू प्रकोप का केंद्र थे? 18 का क्या होगा करेक्ट आंसर? 18 का सही जवाब होगा बी, पटना और नालंदा। पटना और नालंदा जो है मार्च 2020 में बर्ड फ्लू के प्रकोप का केंद्र थे। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 है, कोरोना वायरस लॉकडाउन में फंस गए लोगों की सहायता करने के लिए बिहार सरकार ने मुख्यमंत्री राहत कोष से कितनी धनराशि जारी की है? जो लोग कोरोना वायरस लॉकडाउन में फंस गए थे उन लोगों की सहायता के लिए बिहार सरकार ने मुख्यमंत्री राहत कोष से कितनी धनराशि जारी की थी? तो 19 का सही जवाब क्या है? डी, 100 करोड़ रुपए जारी किए गए थे मुख्यमंत्री राहत कोष से। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 20, कोरोना वायरस लॉकडाउन के दौरान बिहार के किस जिले में चलंत डाकघर की शुरुआत की गई? किस जिले में की गई? चलंत डाकघर की शुरुआत किस जिले में की गई? जो है 20 का सही आंसर डी, पटना में की गई है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 21, बिहार सरकार कोरोना वायरस से किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाने पर कितनी रुपए का मुआवजा देगी? 21 का सही जवाब क्या है? यदि बिहार का कोई व्यक्ति कोरोना वायरस के चलते उसकी मृत्यु हो जाती है तो बिहार सरकार उसको मुआवजा देगी, कितना देगी? इसका सही जवाब है बी, 4 लाख रुपए मुआवजा देगी। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 22, झंझा रेलवे स्टेशन जो हाल ही में चर्चा में रहा बिहार के किस जिले में स्थित है? जो झंझा रेलवे स्टेशन है वो अभी हाल ही में चर्चा में रहा, बिहार के किस जिले में ये पड़ता है? तो 22 का सही जवाब क्या होगा? सी, जमुई में पड़ता है।
चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस। हाल ही में बिहार के किस जिले में तीस ब्रिटिश कालीन सिक्के मिले हैं? जो ब्रिटिश काल के सिक्के हैं वो तीस मिले हैं बिहार के किस जिले में, ये आपको बताना है। तो इसका सही जवाब देना है। तेईस का सही जवाब क्या होगा? डी, पटना में मिले हैं। आगे चलें, देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस। बिहार विधानसभा चुनाव 2020 में उतरने वाली पुष्पम प्रिया चौधरी अपनी पार्टी का क्या नाम रखा है उन्होंने? बताइए। चार ऑप्शन है। ए ऑप्शन है प्लूरल्स, बी ऑप्शन है लिबरल, सी ऑप्शन है सोशलिज्म, डी ऑप्शन है फंडामेंटल्स। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है ए, प्लूरल्स। आगे बढ़ते हैं, देख बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, आठवीं जूनियर राष्ट्रीय सॉफ्टबॉल क्रिकेट चैंपियनशिप 2019-20 में बिहार बालक वर्ग को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो 25 का सही जवाब देना है आपको कि बालक वर्ग को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है। इसका सही जवाब है ए ऑप्शन सही है, पहला स्थान प्राप्त हुआ है आठवीं जूनियर राष्ट्रीय सॉफ्टबॉल क्रिकेट चैंपियनशिप 2019-20 में बिहार के बालक वर्ग को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट देख लेते हैं 26 नंबर क्वेश्चन। जम्मू कश्मीर के गुलबर्ग में आयोजित खेलो इंडिया विंटर गेम में बिहार की स्नो रग्बी पुरुष टीम को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? जो जम्मू कश्मीर के गुलबर्ग में खेलो इंडिया विंटर गेम्स हुए थे उसमें बिहार की स्नो रग्बी पुरुष टीम को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो 26 का सही जवाब देना है आपको। तो 26 का सही जवाब है बी, दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है। आगे देखें, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 27। बिहार में ब्रेन डेथ व्यक्ति का देह दान करने वाले व्यक्ति के परिजनों को कितने रुपए का सम्मान दिया जाएगा? जो बिहार में किसी व्यक्ति की मृत्यु ब्रेन डेथ के कारण हो जाती है तो उसके परिवार वाला उस ब्रेन डेथ व्यक्ति के जो शरीर के अंग है उसको अगर दान करता है तो उसके परिजन परिजनों को सरकार जो है कुछ जो है सम, पुरस्कार सम्मान राशि देगी। जो है वो कितनी रक, राशि होगी ये बताना है आपको। तो ये राशि होगी एक लाख रुपए देकर सम्मानित करेगी सरकार। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, हाल ही में संपन्न चौबीसवीं ईस्ट जोन हैंडबॉल प्रतियोगिता में बिहार को कितनी स्वर्ण मुद्राएं प्राप्त हुई हैं? आपको बताना है चौबीसवीं ईस्ट जोन हैंडबॉल प्रतियोगिता में बिहार को कितनी स्वर्ण मुद्राएं प्राप्त हुई हैं, कितने स्वर्ण प्राप्त हुए हैं, सॉरी उसके लिए कितने स्वर्ण प्राप्त हुए हैं मेडल जो है। तो इसका सही जवाब है अट्ठाईस का करेक्ट आंसर है बी, दो स्वर्ण प्राप्त हुए हैं।
अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस, बिहार कृषि विभाग द्वारा मिट्टी की सेहत जांच के लिए ग्राम स्तर पर प्रयोगशाला बनाने के लिए कितनी प्रतिशत का अनुदान दिया जाएगा? ट्वेंटी नाइन का बताइए आंसर क्या होगा। ट्वेंटी नाइन का सही जवाब होगा, ट्वेंटी नाइन का सही जवाब क्या होगा? ट्वेंटी नाइन का सही जवाब है डी ऑप्शन, पिछहत्तर प्रतिशत। आगे चलते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीस, हाल ही में किस राजनीतिक दल द्वारा बिहार के विकास से अप्रवासी बिहारियों को जोड़ने के लिए नए भारत का नया बिहार सम्मेलन का आयोजन किया गया? यह आयोजन किस राजनीतिक दल ने किया था? तीस का सही जवाब देना है आपको। इसका सही जवाब क्या होगा? ए ऑप्शन सही है, बीजेपी ने ये किया था। आगे देखें क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, हाल ही में बिहार से राज्यसभा के लिए चुने गए रामनाथ ठाकुर का संबंध किस पार्टी से है? ये बताना है आपको, किस पार्टी के वो नेता हैं, ठीक है, किस पार्टी ने उन्हें राज्यसभा के लिए नॉमिनेट करवाया है। तो इसका सही जवाब है इकतीस का बी, जेडीयू ने रामनाथ ठाकुर को राज्यसभा भेजा है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस, वित्तीय वर्ष 2020-21 में प्रथम चरण के तहत रेन वाटर हार्वेस्टिंग योजना के लिए बिहार के प्रत्येक विद्यालयों को कितनी रुपए की राशि दी गई है? बताइए, इसका सही जवाब दीजिए। जो प्रथम चरण का के तहत जो रेन वाटर हार्वेस्टिंग योजना चल रही है उसके प्रथम चरण में प्रत्येक विद्यालयों को कितनी रकम दी गई है? तो इसका सही जवाब है ए ऑप्शन, अस्सी हज़ार रुपये। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस, मशरूम महिला के नाम से फेमस बीना देवी का संबंध किस जिले से है? मशरूम महिला के नाम से फेमस बीना देवी का संबंध किस जिले से है, ये बताना है आपको। तैंतीस का सही जवाब देना है। तो सही जवाब क्या होगा? सी, मुंगेर से। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस, लखनदेई किस नदी की सहायक नदी है? जो लखनदेई नदी है वो किस नदी की सहायक नदी है? तो चौंतीस का सही जवाब क्या होगा? डी, बागमती नदी की सहायक नदी है।
आगे देखें क्वेश्चन नंबर पैंतीस, किस जिले में पायलट प्रोजेक्ट के रूप में शुरू की गई गुणवत्तापूर्ण बीजों की होम डिलीवरी वित्तीय वर्ष 2020-21 से पूरे प्रदेश में होगी? तो जो है किस जिले में पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया गया है बताना है आपको। तो इसका सही जवाब होगा पैंतीस का बी, बांका जिला से। अगला देखें क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखते हैं। बिहार में उन्नत खेती के लिए कितनी गांव को क्लाइमेट स्मार्ट विलेज के रूप में विकसित किया जाएगा? क्लाइमेट स्मार्ट विलेज के रूप में विकसित किया जाएगा, क्यों? उन्नत खेती के लिए कितने गांवों को किया जाएगा ये बताना है आपको। तो छत्तीस का सही जवाब होगा बी ऑप्शन सही है, सौ गांवों को विकसित किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन। हाल ही में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहां पर स्थित जननायक कर्पूरी ठाकुर राजकीय चिकित्सा महाविद्यालय एवं अस्पताल में चिकित्सीय सेवाओं का शुभारंभ किया? मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहां पर स्थित जननायक कर्पूरी ठाकुर राजकीय चिकित्सा महाविद्यालय एवं अस्पताल में चिकित्सीय चिकित्सीय सेवाओं का शुभारंभ किया? बताना है ये कहाँ पर स्थित है ये महाविद्यालय, ये आपको बताना है। तो थर्टी सेवन का सही आंसर होगा सी, ये जो है मधेपुरा में स्थित है। अगला देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट। मार्च 2020 में जारी स्मार्ट सिटी रैंकिंग में बिहार के पटना शहर को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? अड़तीस का सही जवाब होगा अड़तीस का बी, बत्तीसवीं रैंक प्राप्त हुई है स्मार्ट सिटी रैंकिंग में बिहार के पटना शहर को। अगला देखते हैं और आज का अंतिम क्वेश्चन, भारत में पहली बार किस राज्य के विधानमंडल ने ग्रीन बजट पेश किया? उनतालीस का उनतालीस का सही जवाब क्या होगा? डी, बिहार राज्य ने पहला ग्रीन बजट पेश किया।
अरे भैया सुनो सुनो, हाँ तुम्ही से कह रहे हैं, अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो मतलब वीडियो अच्छी लगी है, और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना शर्माना कैसा। तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।